हिन्दी साहित्य की वरिष्ठ और जानी मानी लेखिका उर्मिला शिरीष जी की लिखी हुई कहानी सुनिए, दर्द का दरिया। तो शुरू करते हैं कहानी दर्द का दरिया। माँ, आपने पापा के मुंह पर चप्पल मारी है? बेटा नीचे खड़ा था और गुस्से में चिल्लाकर उससे पूछ रहा था। पूछने का ढंग ऐसा मानो वो उसका पिता हो, ससुर हो, बड़ा भाई हो, या बड़े होने की शताब्दी पुरानी सोच का प्रतीक बनकर। वो बरामदे में बैठी थी। बरामदे की बड़ी सी खिड़की से पूरी सड़क दिखाई देती है। सड़क के किनारे लगे पेड़ पौधे भी साफ नज़र आते हैं। कुत्तों का परिवार भी दिखता है। उसने महसूस किया कि बेटा आवेश में है। उसकी आवाज़ में वो आवेश, वो छटपटाहट, वो तकलीफ़ साफ घुली हुई थी जो पिता के लिए होती है। हो सकता है इन क्षणों में वो अपनी माँ से घृणा कर रहा हो और पिता के प्रति दया और सहानुभूति से भरा हो। मैं कुछ पूछ रहा हूँ माँ, क्या तुमने अपने पापा से पूछा कि मैंने चप्पल क्यों मारी है? उनसे तो मैं बाद में पूछ ही लूँगा। क्या मेरी बात सुनोगे? उनकी बात तो इतनी बड़ी नहीं रही होगी जितनी आपकी चप्पल मारने वाली बात है। क्या इससे पहले कभी मैंने चप्पल मारी थी या गालियाँ दी थी या हाथ उठाया था, जबकि तुम जानते हो कि वो सालों से दिन रात गालियाँ देता आ रहा है, हाथ उठाता आ रहा है। आखिर क्यों और कब तक उठाता आ रहा है, देता आ रहा है? आप इस तरह की लैंग्वेज पापा के लिए बोल रही हो? हाँ, वो इसी लायक है। माँ, चिल्लाओ मत, पहले सुन लो कि आज उन्होंने अपनी भाषा की सारी मर्यादाएं तोड़ दी थीं। जानते हो क्या बोल रहा था मेरे लिए? क्या कि तुम, मैं नहीं बोल सकती उसके वे शब्द जो वाक्य मेरे दिमाग की नसों को फाड़ देंगे या मैं सोच सोच कर पागल हो जाऊंगी। किस बात को लेकर? लगातार अनिल को गालियां दे रहे थे। वो इससे मिलने आया था। उसी समय किसी बात को लेकर दोनों में बहस हो गई। सामने तो खूब कड़वी बातें बोली ही, उसके जाने के बाद भी उसे और उसकी बीवी को गालियां देते रहे। बस मैंने इतना भर कहा था कि अब गालियां देना बंद करो, तुम दोनों की ही गलती है। जैसा कि उनको लगता है कि मैं हर बात में उनका विरोध करती हूँ और इस बार भी विरोध कर रही हूँ। तुम जानते हो इनकी भाषा के कारण कितने लोग मुझसे नाराज़ हो चुके हैं। मेरी दोस्त हमेशा कहती है कि तुम उसकी बातें और गालियाँ सुनती हो इसलिए वो सुनाता है। वो किसी के लिए कुछ भी बोलता है और तुम हंसती रहती हो। कितनी आहत और अपमानित करने वाली भाषा बोलता है। अब बेटे का स्वर कुछ धीमा और नरम पड़ा। मैं किस किस को समझाऊं और कब तक उनका पक्ष लूं? मैं बताता हूं उन्हें, आपको इतनी गंदी गाली दी तो कैसे? बेटे ने तैश में आकर कहा। अब वो दूसरे छोर पर खड़ा था और गुस्से से भरा निर्णायक मुद्रा में आ गया था।
और इधर उसकी आंखों में आंसू बहने लगे। कब तक, कब तक सुनूं और क्यों सुनूं? क्योंकि उनकी आदत है, क्योंकि वो आदमी है, क्योंकि वो पति है। पहले सोचती थी नई नई शादी हुई है, दोस्तों के बीच, समाज के बीच गाली गलौज चलती होगी, जबान सुधर जाएगी। फिर सोचा तुम लोगों के जन्म के बाद बच्चों के सामने अक्सर माता पिता लिहाज करते हैं, पर तब भी वही सब चलता रहा। फिर सोचा तुम लोग किशोर हो गए हो, कुछ बदलाव आएगा। फिर तुम लोग जवान हो गए तो लगा तुम्हारी ही उम्र का लिहाज करेंगे, लेकिन तब भी नहीं। लड़कियां क्यों पढ़ती हैं? ताकि परिवार उनका सम्मान करे। चलो ना भी पढ़ें तो क्या उन्हें गालियां देनी चाहिए? मैं तो इतनी पढ़ी लिखी हूँ, कमा रही हूँ, घर बाहर के काम करती हूँ, तब भी गालियाँ। मुझ में और उन झुग्गी झोपड़ी में रहने वाली औरतों में क्या अंतर है, बोलो? अब गालियाँ, उपहास उड़ाते शब्द और चोट पहुँचाती भाषा नहीं सुनी जाती। आत्मग्लानि होने लगी है, अपने आप से घिन लगने लगी है कि बेटा मन कराह उठता है। कहकर वो फपक कर रो पड़ी। बेटा खामोश हो गया, एकदम खामोश। उसे माँ का चेहरा तो दिखाई नहीं दे रहा था, पर उसकी सिसकियाँ जरूर सुनाई दे रही थीं। माँ अपने आत्मसम्मान को लेकर हमेशा लड़ाई लड़ती आ रही है, पर वही आत्मसम्मान हमेशा जार जार होता रहा है। उनकी लड़ाई पापा के खिलाफ थी या सारे गाली देने वाले पुरुषों के खिलाफ या उन सामाजिक धार्मिक नियमों, विधानों, सोच, साहित्य के खिलाफ थी जहां महिलाओं को गालियां देना सहज स्वीकार्य होता था, होता है। वो सोच में डूबा था। शायद उसे इस विषय को लेकर चिंता भी होने लगी थी। बात छोटी थी, पर वो एक बड़ी घटना बड़ी सोच और मानसिकता के रूप में बढ़ती जा रही थी, बल्कि अपना भयावह रूप दिखा रही थी। इधर वो अपनी बहन के पास चला गया था। बहन के घर में उसका छोटा भाई भी आ जाता है। हर बात की चर्चा, शिकायतें, चुगली, मजाक वो उन्हीं के बीच में करता था। स्वयं को दयनीय, बेचारा, उपेक्षित बताने की कला में वो माहिर था। सहानुभूति पाना भी उसे आता था। वो अनंत काल से चली आ रही उन परंपराओं का वाहक था जो अपने पक्ष में हर चीज़ को, हर सोच को, हर विचारधारा को पल्लवित कर लेता है। अब वहाँ महापंचायत चल रही थी। पंच सरपंच बैठे थे। गहन विचार विमर्श चल रहा था। दो महायुद्धों की विभीषिका पर जितना चिंतन मनन नहीं हुआ होगा, उससे हजार गुना ज़्यादा चिंतन मनन यहाँ चल रहा था। आंखों में सवाल थे और जवाबों में ज्वाला। आपने हाथ पकड़कर तोड़ क्यों नहीं दिया? मैं तो कहता हूँ अब आपको वहाँ जाना ही नहीं चाहिए। किस बात की कमी है आपके पास? यहीं रहो आराम से, या कोई रूम देख लो किराए पर। उसे माफ़ी तो मांगनी ही पड़ेगी। इस बार आपने ढील दे दी तो हर बार आपको ही टारगेट बनाएगी। देखा नहीं त्रिपाठी को, उसके बीवी बच्चे कितना पीटते हैं, जान बचाता घूमता है बेचारा। वो तो दारूखोर है, उन लोगों का जीना हराम कर दिया था। इसका मतलब तो ये हुआ कि आपके साथ जो हुआ वो बिल्कुल ठीक हुआ।
ऐसा मैंने कब कहा? पंच अपनी राय देते वक्त ये भी भूल गए कि दूसरे पक्ष से भी पूछा जाना चाहिए कि आखिर उसने क्यों उसके मुंह पर चप्पल मारी थी, आखिर ऐसी नौबत आई ही क्यों? अभी तक तो गली मोहल्लों में, शराब के अड्डों पर, फिल्मों में अक्सर पिता या पति को ही चप्पल मारते देखा था, या सड़कों पर छेड़खानी करने वाले मजनुओं को चप्पल से पिटते देखा था, या कुछ कहानियों में पढ़ा था कि चप्पलों की माला पहनाकर गधे पर बैठाकर गांव में या सड़क पर घुमाया जा रहा है और उपहास उड़ाते लोग उसके आगे पीछे चल रहे हैं, या फिर कभी टीवी पर देखा था कि किसी नेता पर किसी ने चप्पल फेंक कर मार दी। पाँव में पहनी जाने वाली चप्पल आज भैया के मुंह पर दे मारी, ये तो ज्वालामुखी फटने से कम विस्फोटक न था। इससे पहले तो कभी उसने ऐसी हिमाकत नहीं की थी। रात रात भर चलने वाली बहस, आरोप प्रत्यारोप सुबह उठते ही काले आकाश की तरह साफ हो जाते और ज़िंदगी फिर से उसी पटरी पर दौड़ने लगती थी। दादा तो ज़िंदगी भर मम्मी को गालियां देते रहे, पर मम्मी ने कभी पलट कर विरोध नहीं किया। तभी तो तुम लोग सीख गए हो ये सब। हमने विरोध किया होता तो ये कुछ सुधर गए होते। तब वे गालियां देते थे तो ऐसी हुक उठती थी कि हृदय को कागज़ की तरह फाड़ कर रख देती। सच बताएं, भले ही विरोध ना कर पाए हों, पर बद्दुआएं बहुत निकलती थीं। तब आप चुप क्यों रहीं? तब हिम्मत और अकल दोनों नहीं थी। बाहर बहस करते करते वो भैया को भी दो कौड़ी का समझने लगी है। तुम किसी से कुछ कह भी नहीं सकते, वरना तुम्हारा ही असली चेहरा सामने आ जाएगा। बच्चे बड़े हो गए, अब तो शर्म आनी चाहिए। अरे जो कुछ भी है आपस में कह सुन लो। लोग सही तो कहते हैं कि देवियों की पूजा करने वाले समाज में औरतों को ही सबसे ज़्यादा जलील और प्रताड़ित किया जाता है। आज मुझे सबसे ज़्यादा तकलीफ़ इसी बात की होती है कि तुम्हारे पिता ने कभी मेरा सम्मान नहीं किया। लो अब ये अपनी कहानी सुनाने बैठ गई। कुछ तो शर्म करो। शर्म किसे और क्यों आना चाहिए, ये कौन तय करेगा? शास्त्र, धर्म, समाज, परंपराएं, मुखिया या कौन? ये कौन बताएगा कि आधी रात को शराब पीकर आया वो कितनी बकवास करता है? ये कौन बताएगा कि उसकी झूठी मक्कारी भरी बातों से उसे कितना अपमानित होना पड़ता है? ये कौन बताएगा कि वो बेईमानी से कमाए पैसों से इन पंचों का मुंह बंद किए रहता है? ये सब कब उसे गलत कहेंगे? ये कौन बताएगा कि पत्नी या स्त्री का सम्मान करना भी संस्कार हो सकता है, जीवन की एक खूबसूरत सोच और मानसिकता हो सकती है। मैं बात करूं क्या? तुम्हें भी कुछ बोल दिया तो वहीं ढेर कर दूंगा। इसी मुगालते में मत रहना कि वो तुम्हारी कोई भी बात सुनकर चुप रहेगी। ये भी हो सकता है कि वो तुम्हारी शिकायत थाने में कर दे। अपमान की हवा में पंचों का दम घुट रहा था। वे सब बेचैन थे। उन्हें लग रहा था वे सब उसके द्वारा बीच बाजार में निर्वस्त्र कर दिए गए हों और चप्पलों की माला पहनाकर उन्हें घुमाया जा रहा हो बीच सड़क पर, भीड़ के बीच। ये क्या सुन रही हूँ? बड़ी पंच बोली। क्या सुन रही हैं? तुमने उसके मुंह पर चप्पल मारी है?
क्यों मारी, ये नहीं सुना आपने? हमारे खानदान में आज तक किसी औरत ने ऊंची आवाज़ में बात नहीं की, जवाब नहीं दिया, और आपने आपने तो सारी सीमाएं ही तोड़ दी। कहकर बड़ी पंच ने फ़ोन रख दिया। बड़ी पंच का चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था। बड़ी पंच दावा जरूर करती है कि उन्हें साहित्य से, कलाओं से लगाव है, संगीत में रुचि है, महिलाओं के सम्मान और अस्मिता के लिए वो संघर्ष करती है, पर यहाँ तो उनका दूसरा ही चेहरा नजर आ रहा था। क्या यहाँ वे व्यक्तिवादी हो रही थीं? दूसरी पंच भाई के पास जा बैठी, उसकी पीठ पर धीरे धीरे हाथ फेरने लगी। नकली आंसुओं से आंखों को भरते हुए बोली, कब तक सहेगा मेरा भाई? देखो, मैं एक शब्द बोल पाती थी, सोचने की बात है, अगर उन्होंने उकसाया ना होता तो भैया गालियाँ देता ही क्यों? आपको हर तीसरे गैर आदमी की इज्जत प्यारी है, पर अपने पति की नहीं। आदमी तो आदमी को गालियाँ देता है, इसमें नई बात क्या है? बहस में कोई नहीं जीत सकता उससे। ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने मेरी आत्मा को चीर कर रख दिया हो। भैया कुछ दिन जाओ ही मत, अभी बच्चे हंगामा मचा देंगे। चलो मैं चलता हूँ आपके साथ। उसको लगता है कि आप अकेले हैं, बच्चों को भी अपने साथ मिला लिया है। देखो तमाशा मत करो। वो धीरे से उठा, उसकी कमर में दर्द था, पर हाथ वो बार बार अपने होठों पर, चेहरे पर फेर रहा था। उसे महसूस हो रहा था चप्पल के गहरे निशान अब भी होठों पर बने हुए हैं, उनसे रक्त रिस रहा है। घर में खामोशी पसरी थी। बच्चे खेलने गए थे, बेटी कोचिंग क्लासेस में गई थी। शाम का वक्त था। इस समय उसकी अपनी कोचिंग क्लास का समय शुरू होता है। वो प्रतियोगी परीक्षाओं की क्लास लेती है। हर कोचिंग क्लास में उसकी मांग है। हर कोई चाहता है कि वो सप्ताह में केवल दो दिन उन्हें दे, पर वो अपने घर से ही पढ़ाती है। उसे बहुत अच्छी तैयारी करनी होती है। उसके स्टूडेंट्स का चयन बड़े बड़े पदों के लिए हो चुका है। इतना ही नहीं, वो अपने बेटे और बेटी को भी कुछ समय पढ़ाती है। आज उसका सिर दर्द से फटा जा रहा था। इससे पहले उसे इतना तेज़ गुस्सा कभी नहीं आया था। उसने हजारों हजार बार ये बात कही थी, जताई थी कि उसे गालियाँ सुनना पसंद नहीं है। वो सब कुछ सहन कर सकती है, गालियाँ नहीं। उसे लगता था जैसे गालियाँ उसकी देह पर छिपकली की तरह रेंग रही हों, उसके मन को जकड़ रही हों, उसकी आत्मा को झकझोर रही हों, उसके दिमाग को ठोक रही हों। लेकिन पति तो आदतन गालियाँ देकर विजेता बन जाता था, क्योंकि वो जानता था कि वो पलट कर गालियाँ नहीं दे सकती, क्योंकि वो अपने संस्कारों, सभ्यता और भाषाई मर्यादा से बंधी है। लेकिन उसकी जबान को कैसे काबू में लाया जाए? तब गालियों के जवाब का उसने एक तोड़ निकाला था। वो उसको गालियाँ देता, वो पलट कर वही गालियाँ उसकी बहन के नाम खिसका देती।
तब वो घायल सांप की तरह अपना फन पटकता और उसके खानदान तक पहुंच जाता। मगर नहीं, इतने पर भी वो कभी नहीं माना, न कभी नहीं रुका। उम्र बढ़ रही थी, बच्चे बड़े हो रहे थे, लोगों का आना जाना लगा रहता था। इस सब के बीच उसने उससे कभी कुछ नहीं चाहा, न मांगा, न अधिकार जताया। वो केवल उससे प्यार, सम्मान और शिष्ट भाषा की अपेक्षा रखती थी। पर वो ठहरा जिद्दी आदमी। गालियों के बीच वो जन्मा था, पला था, बढ़ा था बढ़ा था और गालियों ने उसका व्यक्तित्व गढ़ा था। आपने ठीक नहीं किया। अब एक पंच उसके सामने खड़ा था। क्या ठीक नहीं किया? आपने भैया के मुंह पर चप्पल मारी है। ये भैया के मुंह पर नहीं, हमारे खानदान पर चप्पल पड़ी है। अरे आदमी तो ऐसे ही होते हैं। मेरा पति भी कितनी गालियां देता था, पर मैं अपने कान बंद कर लेती थी, सोचती थी उसके मुंह क्या लगना। छोटी पंच बोली, आपने जो किया ठीक किया, पर मैं ऐसा नहीं कर सकती। अब तक तो सुनती आ रही थी, तीस साल तो हो गए तुम्हारी शादी को। गलती तो तभी सुधारनी थी जब उन्होंने पहली बार अपशब्द कहे थे। उसी समय चप्पल मारी होती तो आज ये दिन न देखने पड़ते। वो चोर और उसकी माँ की कहानी सुनी है ना? जब राजा ने चोर को सजा दी थी तब चोर से उसकी आखिरी इच्छा पूछी जाती है। चोर कहता है, मुझे अपनी माँ के कान में कुछ कहना है। माँ उसके पास आती है तो वो उसका कान काट लेता है और कहता है कि तुमने यदि मेरी पहली चोरी पर थप्पड़ मारा होता तो आज मुझे ये सज़ा ना होती। भाभी, छोटी पंच चीख पड़ी। अच्छा हो कि आप मेरे मामले में ना बोलें। आप अपने को समझती क्या हैं? आपको भैया से माफ़ी मांगनी होगी। कहकर वो पंच चली गई। पर वो अपने घर नहीं गई, वो गई थी उसकी माँ के पास उसकी शिकायत करने, क्योंकि छोटी पंच को मालूम था कि ऑफिस से लौटते समय मैं अपने माँ के पास जाती हूँ। बाहर का गेट खोला ही था कि मम्मी सामने दिख गई। आज ना वे हंसी ना मुस्कुराई, ना उन्होंने पानी के लिए पूछा, ना ये कहा कि क्या खाओगी। चुपचाप अपने कमरे में जाकर भागवत कथा सुनने लगी। मम्मी, खाने में क्या बना है? देख लो, रोष भरा जवाब। आपकी तबीयत तो ठीक है? हाँ ठीक है। फिर क्या हुआ? तुमने इतना बड़ा टंटा कर दिया। क्या क्या हुआ? सुनीता आई थी, सारी बातें बताकर गई है। ओ ये बात है, तो वो यहाँ आपके पास मेरी शिकायत करने आई थी? सही तो करने आई थी। क्या तुमने दिलीप को सच में चप्पल मारी थी? हाँ। मम्मी अवाक, जैसे पहाड़ टूट कर गिर पड़ा हो। तुम्हें शर्म नहीं आती? हमें शर्म आनी चाहिए या उनको जो आज भी गंदी भाषा बोलते हैं? तो तुम चप्पल मारोगी?
मैंने आज तक पापा को, भाइयों को कभी गाली देते नहीं सुना, जबकि भाभियाँ क्या मेरे बराबर पढ़ी लिखी हैं, मेरे बराबर काम करती हैं। मैं तो इसके बावजूद भी चलो ये छोड़ भी दो, तब भी क्या गंदी भाषा बोलनी चाहिए? आपको तो मेरा साथ देना चाहिए। कहते कहते उसकी आंखों में आंसू आ गए। ये सच था कि उसकी मम्मी ने अपने जीवन में एक भी गाली नहीं सुनी थी, पर उन्हें यह भी बुरा लग रहा था कि उनकी बेटी दामाद को चप्पल मारे। बात का दूसरे ढंग से विरोध किया जा सकता था, समझा देती, बात न करती, दो चार दिन के लिए यहाँ आ जाती, पर चप्पल? हाथ में रखी थाली उसने डाइनिंग टेबल पर रखी, हाथ धोकर बैग उठाया और सीधे उठकर चली आई, पैदल ही सड़क तक। टैक्सी आने में देर लगती, इसलिए सड़क के किनारे बनी पुलिया पर बैठ गई। जब मेरी माँ को ही मेरी बात बुरी लग रही है तो बाकी लोगों से बात करने से कोई फ़ायदा नहीं। माँ कहाँ हो? बेटे का मैसेज था। जल्दी घर आ जाओ। क्या हुआ? पापा जा रहे हैं। कहाँ? पता नहीं। कह रहे हैं अगर आप उनसे माफ़ी नहीं मांगोगी तो वे घर छोड़कर चले जाएंगे। माफ़ी किसको किससे मांगनी चाहिए? माँ, बात को आगे बढ़ाने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो क्या करूँ? आप दोनों ही एक दूसरे से माफ़ी मांग लो। अगर पापा अगली बार गाली दें तो आप बिल्कुल भी बर्दाश्त मत करना। एक मौका दे दो माँ। मौका? फ़ोन रखते हुए उसके होठों पर शब्द चिपचिपा रहा था। मौका? कितने मौके तो दिए, पर कभी कुछ बदला? उसकी जुबान सुधरी? जब घर पहुंची तो देखा बेटा बाहर उदास बैठा है। गए, उनके भाई बहन उन्हें लेकर गए। कह रहे थे जब तक भाभी माफ़ी नहीं मांगती तब तक भैया नहीं आएंगे। पापा क्या कह रहे थे? वे तो चुप थे। ठीक है तब। पलट कर जवाब दिया, वो भी गलत बात का तो इतना बुरा लग गया। हम तो तीन दशकों से यही सब सुन रहे थे, सह रहे थे, तो किसी को बुरा नहीं लगा। ठीक है माँ, आदतें तो बदलनी चाहिए और पापा की ज़बान भी। आज आपने ये कदम उठाया तो ठीक ही किया। मेरे लिए भी ये सबक होगा। मेरे भीतर भी डर रहेगा कि मैंने अपशब्द बोले या गालियाँ दी तो आने वाली लड़की मुझे भी पलट कर मार सकती है, जवाब दे सकती है, छोड़ कर जा सकती है। गलत चीज़ें और बातें कभी तो बंद होनी ही चाहिए। सॉरी माँ, मैंने आपसे माफ़ी मांगने को कहा था। सो सॉरी माँ, कहकर बेटे ने उसे अपने सीने से लगा लिया। अभी आप सुन रहे थे उर्मिला शिरीष जी की लिखी हुई एक अनुपम कहानी, दर्द का दरिया। स्त्री विमर्श पर लिखी हुई एक खूबसूरत कहानी। आप अपने विचार कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। कल मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।